इन दिनों में बच्चों में summer cold की जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी कॉमन है, तो उसको हमें कैसे ट्रीट करना चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन है कि आप सेलिन ड्रॉप्स का यूज़ कर सकते हैं। अगर बच्चे का नाक बंद है, बिल्कुल ब्लॉक्ड है, वो ब्रीथ भी नहीं कर पा रहे, तो आप बच्चे की नॉस्ट्रिल्स में two times saline drops add करें, two two drops in each nostril. ये काफ़ी इफ़ेक्टिव रहेगा, नाक को ओपन करेगा और बच्चा ब्रीथ बच्चे को ब्रीथ करने में काफ़ी ईजी हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन है हमारे पास बेबी रब। तो बेबी रब को आपको कैसे अप्लाई करना है ना, बेबी रब को जब बच्चा रात को सोएगा तो उसके क्लॉथ्स पे, शोल्डर पे अप्लाई कर दें, जिससे कि उसकी जो फ्रेगनेंस होगी वो बच्चे के नोज़ तक जाएगी और उसका नोज़ ओपन करने में उसको हेल्प करेगी, उससे उसका कोल्ड ठीक होगा। उसको डायरेक्टली नोज़ पे आप अप्लाई मत करें, या तो क्लोथ्स पे अप्लाई करें। और अगर आपको लग रहा है कि बच्चे की चेस्ट ब्लॉक है तो आप चेस्ट पे भी अप्लाई कर सकते हो, बैक पे अप्लाई कर सकते हो और बच्चे के पैरों पे भी अप्लाई कर सकते हो। हमारे पास फोर्थ ऑप्शन आता है फ्लूइड्स का। तो क्या होता है कि कई बार बच्चे जब कोल्ड में होते हैं तो वो ज़्यादा खाना प्रेफर नहीं करते, तो उस केस में आप बच्चे को जितना हो सकता है उन्हें फ्लूइड्स दें, पानी पानी का इंटेक ज़्यादा रखें। और अगर कुछ वो सॉलिड प्रेफर नहीं कर रहे हैं तो आप प्यूरीज की फॉर्म में खाना दे सकते हैं, आप सूप वगैरह भी उनको दे सकते हैं। फिफ्थ जो ऑप्शन है हमारे पास वो है अजवाइन और लौंग की पोटली। तो इसका यूज़ हम जब बच्चे बच्चे सो जाते हैं तो उस टाइम पे करते हैं। इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको दो लौंग और थोड़ी सी अजवाइन चाहिए होगी। आप एक तवा हीट कर लें, उस पर पहले अज उस पर लौंग डालें, अजवाइन डालें और उसको रोस्ट करते रहें जब तक कि उसका एक नाइस फ्रेगनेंस, नाइस अरोमा आना ना स्टार्ट ना स्टार्ट हो जाए। जब वो आपको अरोमा फील होने लगे तो आप उसको गैस को बंद कर दें। कर दें और वो जो अजवाइन है और लौंग है उसको एक मलमल के कपड़े में ट्रांसफ़र कर लें और उसकी एक छोटी सी पोटली बना के वो बच्चे के पास रख दें। ये जो है उसको कोल्ड उसका ठीक करने में काफ़ी उसकी हेल्प करेगी, उसका नोज़ ओपन करेगी।
Thank you for watching. Please subscribe to our channel for more such tips. Thank you.